तो गाइज, वेलकम बैक और मैं चैनल मैं स्विध आरना आज हम क्लास 9 चैप्टर 2 पोलिनोमिल आरेस अगरवारों के कुछ important questions डिसकर्स करेंगे तो जैसा कि मैं एक वीजियो में एक question कराऊंगी तो आपको और questions करें चैनल को subscribe जरूर कीजिए तो आई अपना question read करते हैं और करना स्टार्ट करते हैं important question है ये तो देखो question समझो question क्या कहता है the polynomial 2x cube plus x square minus ax plus 2 एक polynomial ये हो गया दोनों को ही x minus 2 से divide करते हैं तो जो remainder बचता है वो same होता है तो हम क्या लिखेंगे since पहले हम let कर लेंगे solution में अपना px माल लेंगे हम 2x cube plus x square minus ax plus 2 and जो हम gx माल लेंगे 2x cube minus 3x square minus 3x plus 1 एक हो ठीक है और जब हम इसे x minus 2 से दोनों को divide करते हैं तो दोनों same remainders ओरते हैं तो हम लिखेंगे since when पूरा न लिखेंगे सिदा से लिखेंगे bx and gx divided by x minus 2 leaves the same remainder then by using remainder theorem हम remainder theorem का use करेंगे using remainder theorem हम क्या put कर देंगे पहले हम put करेंगे x minus 2 को 0x की value निकालेंगे 2 now the same remainder छोड़ता है तो आप जब polynomial 2 में x की जगा 2 रखोगे और जब आप polynomial g में 2 रखोगे तो जो remainder आएगा वो equal होगा same होगा ऐसे कहा गया तो हम यह लेकर चलेंगे ठीक है रखो px में 2 2 into 2 का q plus 2 का square minus a into 2 plus 2 is equal to अब g में रखो तो 2 into 2 का q minus 3 into 2 का square minus 3 into 2 plus का a अब देखो यह आजएगा 2, 2 is a 4, 2 is a 16 यह आजएगा plus का 4 यह आजएगा minus का 2 a plus का 2 यह आएगा आपका 16, 2 is a 4, 3 is a 12 minus 6 plus का a अब देखो 16 से 16 तो आप कर दो cancel out 4 plus 2, 6, 6 minus 2 a और यह आएगा आपका minus का 18 plus का a इसको इधर लेआओ 18 को और 2 a को इधर लेआओ 18 और 6, 24, 2 a plus a, 3 a तो यहाँ से आपकी a की value क्या आई? 8 और यही हमें क्या करनी थी? 5, 5 फांड आउट करनी थी तो देयर फोर, दा रिकार वाल्यू आ वाल्यू अ ए इस 8 दा रिकार वाल्यू अ वाल्यू आ यहाँ अटैंक्यू